Durga Puja को लेकर विशेष पूजा पद्धति के लिए बेगूसराय का जयमंगलागढ़ प्रसिद्ध है। यहाँ पर मां दुर्गा के स्वरूप सिद्धिदात्री और मंगला स्वरूप की पूजा होती है। खास बात यह है कि यह बावन शक्तिपीठों में से एक माना जाता है। यह मंझौल प्रखंड स्थित यह मंदिर देश के बावन शक्तिपीठों में शुमार है। मंदिर के पुजारी और अन्य लोगों का कहना है कि
स्थापन से दिन से दसों दिन माँ का दसों रूप का पूजा किया जाता है। और विशेष पूजा यहाँ नवमी और जागरणा की रात्रि में पूजा होता है माँ को। नवरात्रा में दुर्गा सप्तशती का पाठ यहाँ किया जाता है। जो भक्त जिस रूप में आते हैं, उस रूप में उनका मनोकामना पूर्ण होते हैं।
माँ के मंगला स्वरूप व जयमंगला की पूजा आदिकाल से होती आ रही है। यहाँ देवी सती का वाम स्कंध गिरा था, जिससे इसकी मान्यताएं और भी जारी ज़्यादा मानी जाती है। बताया जाता है कि पूरे नवरात्र यहाँ पर स्वप्न सती का पाठ चलता है, जिसकी पूर्णाहुति हवन से होती है। शारदीय नवरात्र में किया जाता है विशेष पूजा। यहाँ की क्या मान्यता है विशेष?
ये प्रसिद्ध शक्तिपीठ बावन शक्तिपीठों में से प्रसिद्ध शक्तिपीठ है। माता जयमंगला के नाम से प्रसिद्ध है। जो लोग आते हैं अपना मनोकामना लेकर वो पूर्ति होता है।
शारदीय नवरात्र के दौरान यहाँ पर कलश स्थापन किया जाता है और बताया जाता है कि पूरे परिसर में संकल्प के साथ प्रतिदिन पाठ यहाँ पे होते रहता है। सप्तमी पूजा के दिन जुड़वा बेल को माता स्वरूप मानकर आमंत्रित किया जाता है। यहाँ पर अलग पद्धति से वर्षों से पूजा होती आ रही है। विलम्बिनी मंत्र के द्वारा रक्तविहीन बलि दी जाती है, जिसके बाद महाअष्टमी की रात में निशा पूजा का आयोजन होता है, जो यहाँ की सबसे प्रसिद्ध पूजा मानी जाती है। अंत में जाकर माँ के दर्शन के लिए यह पट खुलता है। माँ का खोइछा भरने के साथ ही हवन कार्यक्रम का आयोजन किया जाता है। यहाँ आने वाले भक्तों की मनोकामना पूर्ण होती है, जो इस मंदिर को विशेष बताती है। नवरात्र के दिनों में यहाँ की ये कहानियाँ हैं कि जो भी मन्नतें यहाँ पे मांगी जाती है वो मन्नतें पूरी होती है।
को प्रसाद में लड्डू पेड़ा बसाता पंचमेवा इलायची दाना इत्यादि चढ़ाया जाता है।
माँ जयमंगला का यहाँ हमारे इलाके में बहुत बड़ा महत्व है। यह एक शक्तिपीठ मंदिर है और साक्षात यहाँ माँ जयमंगला के आशीर्वाद से जो भी यहाँ जो लोग वरदान या जो लोग वहाँ पूजा पाठ करके कुछ मांगते हैं तो उनको फल की प्राप्ति होती है। और दुर्गा माता के रूप में ही वह हमारे यहाँ पूजी जाती है। अभी जो नौ दिन का नवरात्रा होगा, वहाँ पे साक्षात माँ दुर्गा की तरह सारा पूजा पाठ यहाँ पर किया जाएगा।
यहाँ पर रोजाना तकरीबन जो अन्य दिन भी हजारों भक्त यहाँ पे माँ से पूजा अर्चना, माँ की पूजा अर्चना करने के लिए आते रहते हैं। लेकिन नवरात्रा के दिनों में यहाँ की विशेष पूजा पद्धति प्रसिद्ध है और भक्तों की जो है भीड़ यहाँ लगी रहती है। बेगूसराय से Local18 के लिए नीरज कुमार।